जय हिंद क्लास, सभी छात्रों का sunrise career academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में बहुत बहुत स्वागत है। और इस क्लास में हम 12 अक्टूबर के करंट अफेयर को पढ़ने की कोशिश करेंगे कि किस प्रकार के 12 अक्टूबर की घटनाएँ हैं और बीते दिन करंट अफेयर पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो 12 अक्टूबर के करंट अफेयर्स क्या क्या घटनाएँ हैं क्या क्या घटनाएँ घटित हुई हैं, जरा देख लेते हैं इसको एक बार। सबसे पहले देखिए क्या क्या बोला गया है। हाल ही में, हाल ही में कौन सी राज्य सरकार 2.5 लाख जलदूत शामिल करेगी? क्लियर है? हाल ही में कौन सी राज्य सरकार 2.5 लाख जलदूत शामिल करेगी? तो वो कौन सी सरकार है? असम की सरकार। क्या है? असम की सरकार। जलदूत का मतलब क्या होता है? देखिए वहाँ पर ब्रह्मपुत्र नदी है और भी कई छोटी नदी है, तो वहाँ पर आ, कई बार पानी इतना ज़्यादा भरा हो जाता है कि वहाँ पर बाढ़ आ जाती है, बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। तो असम सरकार जलदूतों को नियुक्त करेगी जिससे क्या है उस नुकसान को हम बचा सकें, बाढ़ के दौरान या प्राकृतिक आपदा के दौरान हम उसको बचा बचा सकें। तो यहाँ पे किसका नाम आया है? असम। अब देखो असम हमारा कौन सा राज्य है? ये हमारा पूर्वोत्तर राज्य है। कभी भी असम का नाम आता है तो ध्यान दीजिएगा, असम में, असम के मैदानी क्षेत्र में कौन सी नदी बहती है? ब्रह्मपुत्र। कौन सी नदी? ब्रह्मपुत्र बहती है। और ब्रह्मपुत्र का नाम असम में ब्रह्मपुत्र है, बाकी इससे पहले अरुणाचल प्रदेश में इसको क्या बोलते हैं? दिहांग बोलते हैं, ठीक है। और असम में इसी ब्रह्मपुत्र नदी के बीचों बीच कौन सा द्वीप है? माजुली द्वीप है, जो कि ये एक जिला भी है, ठीक है। ये भी, ये क्या है? जिला भी है। और आपको बता दें, जब हमारा देश आज़ाद हुआ था, आज़ाद होने के बाद 1950 में इसी माजुली द्वीप का जो एक क्षेत्र था वो 1000 वर्ग फुट था, लेकिन अभी वर्तमान में देखें तो ये लगभग कितना हो गया है? 400 वर्ग फुट हो गया। यानी कहीं ना कहीं जब ब्रह्मपुत्र नदी इतनी ज़्यादा उफान में आती है तो इस माजुली द्वीप को काटते हुए जाती है, है ना। जब कहीं पर अगर पानी बह रहा है, ज़्यादा बह रहा है, नदी अगर उफान में है तो होता है ना अपने अगल बगल के कगर को काटती हुई जाती है, है ना। नदी अवसाद बहा के लाती है तो उसको बनाती भी है, लेकिन मान लीजिए अवसाद कम बह रहा है और काटती ज़्यादा है तो क्या करेगा, उसका क्षरण हो जाएगा। तो पहले क्या था, ये 1000 वर्ग फुट था, अब कितना बचा है? खाली 400 वर्ग फुट बचा। यहाँ से जो लोग रहते हैं वह धीरे धीरे अब दूसरे किनारों में जा रहे हैं, ताकि क्या हो, यहाँ पर ये जब कभी अगर ये ख़त्म हो जाएगा तो उन, उनका ज़्यादा नुकसान ना हो। कभी भी अगर असम का नाम आता है तो ध्यान रखिएगा, असम में मानस, मानस अभ्यारण्य, मानस अभ्यारण्य कहाँ पे है? असम में है। कौन सी नदी के किनारे? मानस नदी के किनारे। कौन सी नदी के किनारे? मानस नदी के किनारे। यहाँ पर एक और राष्ट्रीय नेशनल पार्क है, कौन सा? काजीरंगा नेशनल पार्क। कौन सा? Kaziranga national park. Kaziranga national park. ये जो काजीरंगा नेशनल पार्क है, वैसे तो ये ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे है। किसके किनारे है? ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे है। लेकिन आपको एक चीज़ बता दें, काजीरंगा, ये जो काजीरंगा है ना, ये जो रंगा नाम इसका दिया गया है, ये रंगा नदी इसके जस्ट एक छोटी नदी है जो काजीरंगा नेशनल अभ्यारण्य के राष्ट्रीय पार्क के साइड से बहती है, उस नदी के नाम पे इसका नाम पड़ा है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान या काजीरंगा नेशनल पार्क। और ये फेमस किस लिए है? ये फेमस है एक सींग के गैंडे के लिए। किसके लिए? एक सींग के गैंडे के लिए फेमस है। क्लियर है? असम में कौन सी जनजाति रहती है? असम में बोडो जनजाति रहती है। और बोडो एक भाषा भी है जिसको हमारे भारत में संवैधानिक मान्यता प्राप्त है। तो इतनी चीज़ें आपको किसी भी राज, राज्य के लिए इतनी छोटी-छोटी चीज़ें पता होनी चाहिए। ठीक है, आगे बात करते हैं। किस बैंक के, किस बैंक के अंशकालिक अध्यक्ष के रूप में आर गांधी को हाल ही में नियुक्त किया गया? किस बैंक के आंशिक कालिक अध्यक्ष के रूप में आर गांधी को नियुक्त किया गया? वो कौन है? Yes bank. कौन सा बैंक है? Yes bank. Yes bank के एम्बेसडर थे एक समय कौन? सचिन तेंदुलकर। यस बैंक के, है ना, यस बैंक के एम्बेसडर थे सचिन तेंदुलकर। और सचिन तेंदुलकर हमारे क्या हैं? बहुत बड़े पूर्व खिलाड़ी हैं, क्रिकेट के भूतपूर्व खिलाड़ी हैं। हाल ही में हिलेरी मेंटल का निधन हुआ है, वे कौन थे? हाल ही में हिलेरी मेंटल का निधन हुआ है, वो क्या थे? लेखिका थी। वो क्या थी? लेखिका थी, एक बहुत बड़ी लेखिका थी। आगे, भारत में पहला सफल पर्ण हाथ प्रत्यारोपण हाल ही में कहाँ किया गया? भारत में हाल ही में सफल पर्ण हाथ प्रत्यारोपण कहाँ किया गया? ये कहाँ किया गया है? केरला में किया गया है। ठीक है, अब देखो यहाँ पे किसका नाम आया है? केरला का नाम आया है। तो ध्यान दीजिएगा, केरला में बहुत सारी पहाड़ियां हैं जो किसके लिए जानी जाती है? मसालों के लिए जाती है, जानी जाती है। जैसे सौंफ की पहाड़ी, जैसे इलायची की पहाड़ी, जैसे काली मिर्च की पहाड़ी, जैसे लौंग की पहाड़ी। ठीक है, केरला में वेम्बनाड झील है, जानते हैं ना? केरला में कौन सी झील है? वेम्बनाड झील है। ये कैसी झील है? लगून झील है और खारे पानी की झील है, खारे पानी की झील है। केरला में ही, केरला में ही नौकायान की प्रतियोगिता होती है, है ना? नौकायान, नौका के, नावों की रेस होती है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। पंबा नदी कहाँ पे है? पंबा नदी भी कहाँ पे है? केरल में है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। और जो ये, आ, झील है, लगून टाइप की बनी हुई है, कैसी झील है? लंबवत झील है। कैसी झील है? लंबवत झील है। भारत की लंबवत झील है। अगर कभी भी नाम आएगा कि भारत की लंबवत झील कौन सी है तो नाम बताइएगा किसका? वेम्बनाड का। क्लियर है? आए समझ में? और देखिए ये जो केरला है, केरला कौन से तट में आता है बताइए? मालाबार तट। कौन से तट में आता है? मालाबार तट। और मालाबार तट हमारे कौन सागर में है? अरब सागर में। कहाँ पे है? अरब सागर में। ठीक है, तो इतना चीज़ आप लोगों को पता होना चाहिए किसी भी राज्य के बारे में। आगे देखिए, क्या बोल रहा है? हाल ही में भारत में सोलर फार्म्स स्थापित करने वाली पहली ई कॉमर्स कंपनी कौन सी बनी है? अमेजॉन। जानते हैं जेफ बेजोस की कंपनी, शॉपिंग कंपनी है क्या? अमेजॉन। हाल ही में भारत में सोलर फार्म्स स्थापित करने वाली पहली ई कॉमर्स कंपनी कौन सी बनी है? अमेजॉन। अमेजॉन के मालिक कौन है? जेफ बेजोस। ठीक है, कौन है? जेफ बेजोस। और ये कहाँ के हैं? अमेरिका में है। ठीक है, और ध्यान दीजिएगा, इस आदमी को जब आप ध्यान रखिएगा तो ये भी आपको माइंड में रखना है कि सबसे ज़्यादा महंगा, सबसे महंगा तलाक भी किसका हुआ है? इसी व्यक्ति का हुआ है। ठीक है, आधे पैसे लेके भाग गई इसकी औरत। ठीक है, आया समझ में? फिर जिसके साथ भागी उसको भी तलाक दे दिया। चलिए, इसमें हमारा कौन कौन से राज्य आए थे? एक असम आया था और एक कौन सा आया था? केरल। तो सबसे पहले हम असम को देख लेते हैं। देखिए, ये हमारा प्यारा भारत है और प्यारे भारत का अगर हम मैप को अगर थोड़ा सा बड़ा करें तो पूर्वोत्तर राज्य में इधर देख रहे हैं, ये क्या है हमारा असम। देखिए, हमारा जो असम है वह तीन तरफ से पर्वतों से घिरा हुआ है। किससे घिरा हुआ है? तीन तरफ से पर्वतों से घिरा हुआ है। ठीक है, और देखो ये असम है, यहाँ मानसरोवर झील से एक नदी आती है बहते हुए और यहाँ पे दिहांग दर्रे से अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है, जहाँ पर उसका दिहांग नाम रहता है, और फिर मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करती है। मैदानी क्षेत्र में कहाँ पे आ जाती है? असम में। और इसी नदी में यहाँ पे क्या बना हुआ है? इसी नदी में क्या बना हुआ है? माजुली द्वीप बना हुआ है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, तीन तरफ से पर्वतों से घिरा हुआ है कौन सा देश? असम देश। तीन तरफ से पर्वतों से घिरा हुआ है क्या? असम देश बोल रहे हैं, राज्य, राज्य। ठीक है, असम राज्य। असम की राजधानी क्या है? दिसपुर। असम से कौन सा राज्य निकाला गया है? मेघालय। कौन सा राज्य निकाला गया है? मेघालय। और ये मेघालय की राजधानी क्या है? शिलोंग। अगर हम असम की बात करें तो यह टोटल कितने देश से अपनी बाउंड्री बनाता है? देखो, एक तरफ भूटान से बना रहा है और यहाँ पर किससे बना रहा है? बांग्लादेश से। यानी टोटल कितने देश से? दो देश से अपनी बाउंड्री बनाता है। और देख लेते हैं राज्य कितने टच कर रहा है। देखो, ये असम है येलो कलर का, ये इधर क्या है? पश्चिम बंगाल, ये इधर क्या? अरुणाचल प्रदेश दो, और नागालैंड तीन, और मणिपुर चार, और मिजोरम पांच, और त्रिपुरा छह, और एक और मेघालय सात। पूर्वोत्तर सेवन सिस्टर्स में आता है हमारा क्या? असम। काजीरंगा नेशनल पार्क यहीं पे है, माजुली द्वीप यहीं पे है, मानस अभ्यारण्य भी यहीं पे है। क्लियर? एक सेकंड के गैंडे के लिए जाना जाता है। और ये और किसके लिए जाना जाता है? चाय और कॉफी के उत्पादन के लिए। चाय और कॉफी के उत्पादन के लिए जाना जाता है क्या? असम जाना जाता है। असम की चाय बोलते हैं ना। ओके, असम का प्रसिद्ध लोक नृत्य क्या है? बीहू। बिल्कुल सही। असम का प्रसिद्ध क्या है? बीहू। और यहां पर कौन सा मंदिर है? कामाख्या मंदिर है। मंदिर है ना यहाँ पे, काफी बार पूछा जाता है कि कामाख्या मंदिर कहाँ पे है, तो कामाख्या मंदिर कहाँ पे है? असम में। क्लियर है?
चलिए, एक और राज्य आया था हमारा, कौन सा राज्य आया था? केरला। तो चलो देखो, ये देखो दक्षिण की तरफ, दक्षिण की तरफ ये क्या है हमारा? केरला। देखिए ये लंबवत आकार का यही है केरला, और केरला की राजधानी है तिरुवनंतपुरम। और केरला खुलता है कहाँ पे? कहाँ पे? अरब सागर में। और जो इसने तट बनाया है इसी को बोलते हैं कौन सा तट? मालाबार तट। और ये गोवा के ऊपर कौन सा तट है? कोंकण तट, ठीक है। और इधर ये आंध्र प्रदेश से इधर तमिलनाडु तक ये कौन सा तट है? कोरोमंडल तट, ठीक है, कोरोमंडल तट। और इधर उड़ीसा में कौन सा तट है? उत्कल तट, ठीक है। अब देखिए ये हमारा केरला है। ये केरला में आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये देखो लंबवत है, यहाँ पे बनी हुई है झील। ये लंबवत झील ही क्या है? वेम्बनाड झील है और एक लगून झील है, ठीक है। इसी झील में नौकायान प्रतियोगिता हर साल होती है केरला की तरफ से, ठीक है। देखिए केरला में ही छोटे-छोटे द्वीप हैं जो क्या है, पौंडीचेरी के हैं। और किस जगह में है? माहे में है। कहाँ पे है? माहे में। आपको बता दें हमारे पूरे भारत में चार जगह में पौंडीचेरी है। और पौंडीचेरी क्या है? पुदुचेरी जिसको बोलते हैं, एक केंद्र शासित प्रदेश है ना। तो देखो, देखो ये रहा हमारा क्या, आंध्र प्रदेश। एक आंध्र प्रदेश में कहाँ, यनम में पौंडीचेरी है। और नीचे उतरिए तमिलनाडु में कहाँ पे है? कराईकल में है पौंडीचेरी। और तमिलनाडु के थोड़ा ऊपर होइए तो यहाँ पर अलग से एक पौंडीचेरी है जो थोड़ा सा बड़ा क्षेत्र है, घिरा हुआ है। तो देखो यहाँ पे यनम में पौंडीचेरी एक, और तमिलनाडु में इधर पौंडीचेरी दो, और इधर कराईकल में पौंडीचेरी, जो कराईकल है वो भी किसका? पौंडीचेरी का तीन। और इधर आप अरब सागर में आ जाएंगे तो ये जो माहे है ये भी किसका है? पौंडीचेरी। यानी हमारे भारत में उधर बंगाल की खाड़ी में और अरब सागर में क्या है? पौंडीचेरी, पौंडीचेरी है। तो मैं बोलता हूँ कि इधर भी लगा दो एक, इधर भी लगा दो, इधर भी लगा दो, हमारा एक पौंडीचेरी का माला हो जाएगा, है ना। एक पौंडीचेरी का माला हो जाएगा तो भारत हमारा पौंडीचेरी का माला पहन लेगा। चलिए यहाँ पर एक नीचे है कन्याकुमारी, जो हमारे मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु है, और यहाँ से हमारा शुरू होता है इंडियन ओशन, यानी भारत हिंद महासागर, जो कि एक देश के नाम पे पड़ा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और किसका नाम आया था यहाँ पे? किसी देश का नाम आया था क्या? अमेज़न का नाम आया था ना। तो देखो ये हमारे विश्व का भौगोलिक मैप है। ये हमारे विश्व क्या है? भौगोलिक मैप। देखो अमेज़न एक नदी तो है, अमेज़न एक जंगल भी है, अमेज़न एक कंपनी भी है, है ना। देखिए ये हमारा क्या है, पूरा पूरा विश्व है। देखो ये हमारा यहाँ पे भारत और हिंद महासागर और अटलांटिक महासागर कवर करके आप कहाँ पहुंचेंगे? सीधे साउथ अमेरिका, यानी दक्षिण अमेरिका। दक्षिण अमेरिका का ये इतना बड़ा विशाल देश, ये यहाँ पर, ठीक है, ये इतना बड़ा विशाल देश, ये क्या है? ब्राजील है। और ब्राजील में ही कौन सा जंगल है? अमेज़न जंगल है। फिर आप देखो, ये देखो यहाँ से क्या गया है? भूमध्य रेखा गई है ना, भूमध्य रेखा गई है ना। अब भूमध्य रेखा के इर्द गिर्द का इलाका कौन सा होता है? भूमध्य रेखीय क्षेत्र होता है। यहाँ पर कैसे वन पाए जाते हैं? सदाबहार हरे भरे वन पाए जाते हैं। यहाँ पे विश्व की सबसे चौड़ी नदी अमेज़न नदी भी है और यहाँ पर अमेज़न का जंगल भी है। ये इतना ज़्यादा सघन है कि जब बारिश होती है तो बारिश की बूंदें नीचे गिरने में बहुत समय लगता है। क्यों? एक पत्ती से टकरा के दूसरी पत्ती से टकरा के तीसरी पत्ती से टकरा के, क्या पता है बूंद फिर वो पत्ती में लग लग के लग लग खत्म ही हो जाए, है ना, तो नीचे तक आई ना। और यहाँ की जो ज़मीन है वो दलदली है। यहाँ पर इतने ज़्यादा सघन वन है, इतने ज़्यादा सदाबहार हरे, हरे भरे वन है कि पूरे विश्व का 20% ऑक्सीजन कौन उत्पन्न करता है? अमेज़न का जंगल। पूरे विश्व का 20% ऑक्सीजन उत्पन्न करता है खाली अमेज़न का जंगल। इसीलिए ब्राजील के अमेज़न के जंगल को विश्व का फेफड़ा भी कहा जाता है। क्या बोला जाता है? विश्व का फेफड़ा कहा जाता है। ठीक है, कई बार ये पूछता है कि विश्व का फेफड़ा कौन सा जंगल? अमेज़न का जंगल। आया समझ में? तो अमेज़न हमारे कौन से महाद्वीप में है जंगल? दक्षिणी महाद्वीप में। अब देखो दक्षिणी महाद्वीप ये रहा यहाँ पे, है ना। दक्षिणी महाद्वीप कौन सा? अमेरिका का। अमेरिका के दक्षिण महाद्वीप ये पूरा पानी से घिरा हुआ है कि नहीं घिरा हुआ? अब देखो इसके पूर्व में कौन सा सागर? दक्षिण अटलांटिक सागर, यानी दक्षिणी अंध महासागर। इधर पश्चिम में देखेंगे तो क्या है? दक्षिणी प्रशांत महासागर। उत्तर में देखेंगे तो ये क्या है? उत्तरी अंध महासागर। और इधर उत्तर में देखो जाएँगे भूमध्य रेखा के ऊपर तो उत्तरी प्रशांत महासागर। ये इधर चिली से और नीचे जाएँगे एंडीज पर्वत श्रृंखला, ये देखो एंडीज पर्वत श्रृंखला, यहां से और नीचे जाएंगे तो अंटार्कटिक महासागर, है ना। इतने बड़े बड़े सागरों से घिरा हुआ है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। छठवां प्रश्न, एम्स, एम्स, एम्स दिल्ली का नया निदेशक हाल ही में किसे नियुक्त किया गया? डॉक्टर एम श्रीनिवास को। एम्स दिल्ली, एम्स दिल्ली का नया निदेशक हाल ही में किसे नियुक्त किया गया? वो क्या? डॉक्टर एम श्रीनिवासन को। ऐसे बच्चे हाथ खड़े करें जिनको एम्स नहीं पता कि एम्स क्या है। आप लोगों को नहीं पता, और इतने सारे बच्चों को एम्स नहीं पता, आप लोगों को भी नहीं पता। देखो ये जो एम्स है ये भारत का सबसे बड़ा सरकारी हॉस्पिटल है। ये जो एम्स है ये भारत का सबसे बड़ा सरकारी हॉस्पिटल है। इसकी कई ब्रांचेस है ऑल ओवर इंडिया में, जैसे बिहार में है और दिल्ली में है, बहुत जगह पुणे में है, बहुत जगह इसकी ब्रांचेस हैं। सरकारी हॉस्पिटल, बहुत बड़ा हॉस्पिटल। यहाँ पे क्या होता है? रिसर्च होती है। क्या होता है? रिसर्च होती है। और ये एम्स, ये मेडिकल कॉलेज भी है। आपको बता दें भारत का सबसे बड़ा मेडिकल कॉलेज कौन सा है? एम्स, सरकारी कॉलेज है। बड़े बड़े डॉक्टर हैं यहाँ पे और सस्ता इलाज होता है यहाँ पे और मुफ्त इलाज भी होता है गरीबों के लिए। और एक से एक बड़े डॉक्टर यहाँ पे रिसर्च भी करते हैं और यहाँ पर पेशेंट को देखते भी हैं। और जो हमारे होते हैं ना, जो डॉक्टर बनते हैं बच्चे, जो एमबीबीएस का पेपर एंट्रेंस एग्जाम निकालते हैं, तो आपको बता दें वो बच्चों का एडमिशन कहाँ होता है? एम्स में होता है। लेकिन किन बच्चों का? अव्वल बच्चों का, जो सबसे ज्यादा नंबर लेके आते हैं एग्जाम में, उनका एडमिशन होता है एम्स में। अरे जैसे आईआईटी, आईआईटी सुने हो? आईआईटी जो क्लियर करेगा, अच्छे नंबर लाएगा, उसी को आईआईटी में पढ़ने को मिलेगा। आईआईटी क्या कराता है? बीटेक कराता है ना, बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी। ऐसे तो प्राइवेट कॉलेज भी हैं जो बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी कराते हैं, लेकिन आईआईटी की बात ही अलग होती है। तो आईआईटी के समकक्ष मेडिकल क्षेत्र में कौन सा है? एम्स। अब देखो यहाँ पे क्या नाम आया है इसका, जरा देखिए यहाँ पे क्या नाम आया है, ए आई I am S. तो इसका फुल फॉर्म क्या है? All India Institute of Medical Science, All India Institute of Medical Science. और सबसे बड़ा इसका जो बिल्डिंग है वो कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में, एम्स में। ठीक है, आप लोग जितने भी सर जी जी फ्री में इलाज होता है, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत पैसा वो लेते हैं, क्योंकि अगर पैसा नहीं लेंगे तो मेंटेनेंस नहीं हो पाएगा, है ना। लेकिन हाँ, और जितने भी बड़े बड़े हॉस्पिटल है, प्राइवेट हॉस्पिटल, उनके मुकाबले में यहाँ पर इलाज सस्ता होता है। क्यों? क्योंकि ये सरकारी है और सरकारी सेंट्रल गवर्नमेंट का है। ठीक है, आप अगर केंद्र लेवल की नौकरी निकालोगे, केंद्र लेवल की जैसे आईएएस निकालोगे, आईपीएस निकालोगे, तो आप लोगों का मेडिकल भी होगा ना, तो मेडिकल यहीं पे होगा। कहाँ पे होगा? एम्स में होगा। बहुत बड़े बड़े डॉक्टर हैं यहाँ पे, और इतना बड़ा डॉक्टर, इतना बड़ा हॉस्पिटल है कि यहाँ पे डॉक्टर बहुत बिजी रहते हैं। पता चला आज आप गए दिखाने के लिए, आपको एक महीने बाद की डेट मिल रही है कि एक महीने बाद आइए दिखाइए। क्यों? क्योंकि पूरे ऑल इंडिया के पेशेंट को देखता है ये, और क्योंकि रिसर्च सेंटर भी है तो माना हुआ हॉस्पिटल है जो बीमारियों को ठीक कर देता है। ठीक है, विदेशों से आके स्टूडेंट इसमें पढ़ते हैं, विदेशों के डॉक्टर आके इसमें रिसर्च करते हैं। बहुत बड़ा हॉस्पिटल है, बहुत बड़ा कैंपस है इसका। ठीक है, तो इसके महानिदेशक किसको बताया गया, बनाया गया अभी? डॉक्टर एम श्रीनिवास को। अब पता चल गया ना कि एम्स क्या है। चलिए आप ना भूलिएगा, फुल फॉर्म क्या है इसका? All India Institute of Medical Science, All India Institute of Medical Science. अच्छा, अब देखिए क्या है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने हमर बेटी हमर मान, है ना, हमर बेटी हमर मान, नहीं पढ़ाएंगे नहीं लिखाएंगे, 18 साल की हो ब्याह करा देंगे, है ना। ये साल ये सब जो है आपको बता दें, लिखने से कुछ नहीं होता है। ये जितनी भी सरकारें होती है लिखने से कुछ नहीं होता है, इसमें अमल भी करना पड़ता है। जैसे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, है ना, इतना अच्छा नारा दिया कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, लेकिन यहाँ पर बेटियों के इतने सारे रेप हो रहे हैं, बेटी बची नहीं रही है, है ना। अभी चित्रकूट जैसे घटना में एक महीने डेढ़ महीने पहले एक बच्ची जो है, छोटी बच्ची, नवजात शिशु थी, वो कचरे के ढेर में पड़ी थी। सही बात है, है ना। तो यहाँ पर जो है ये नारा ना दिए सरकार, ये मैं सर, सरकार से ये बोलना चाहूंगा कि ऐसा नारा ना दे जब सरकार वो ना वैसे नारे को पूरा ही नहीं कर सकती। ये नारा यहाँ पे देना चाहिए कि बेटी को जन्म दो बेटी को मारो, है ना। यही तो हो रहा है भाई भारत देश में। क्यों हमारी सरकार कर कर रही है, पता नहीं कब से नारा चल रहा है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ बेटी बचाओ, लेकिन फिर भी हमारा जो है कम से कम एक साल में दसों हजार रेप हो रहे हैं, दसों हजार रेप हो रहे हैं। आज भी हमारे देश में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बेटी पैदा होती है तो उसको कचरे के ढेर में छोड़ जाते हैं या बॉक्स में रख के चले जाते हैं। अब जिसके अंदर दया होगी वो उसको ले जाए।
है ना? तो ये जो हमर बेटी हमर मान है, ये शुरू, ये किसने शुरू किया है? छत्तीसगढ़ राज्य ने शुरू किया है। और छत्तीसगढ़ राज्य को सन 2000 में कहाँ से निकाला गया है? मध्य प्रदेश से निकाला गया है। और समुद्री घोड़े के आकार का कौन सा राज्य है? छत्तीसगढ़ राज्य है। ठीक है, यहाँ यहाँ पर कौन सी जनजाति रहती है? कोल, भील, मुंडा, संथल। कोल, भील, मुंडा जनजाति और संथल जनजाति यहाँ पे निवास करती है। ठीक है, आगे बात करते हैं। हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष के रूप में हाल ही में किसे चुना गया है? दिलीप टिर्की को, है ना। हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष के रूप में हाल ही में किसे चुना गया है? दिलीप टिर्की को। हॉकी जानते हो क्या होता है? नहीं जानते होंगे, क्योंकि हॉकी कभी सरकार हमें प्रमोट ही नहीं करती है। बस एक ही गेम को, क्रिकेट, क्रिकेट, क्रिकेट के सभी खिलाड़ियों को आप जानते होंगे, लेकिन हॉकी के एक भी खिलाड़ी को आप नहीं जानते होंगे। यह हकीकत है, क्योंकि हम इंटरेस्ट नहीं लेते अपने देश के खिलाड़ियों को आगे बढ़ाने का। यही कारण है कि हमारे ये जो हॉकी इंडिया, हॉकी टीम के जो खिलाड़ी हैं वो इतने बेचारे गरीब हैं कि हम लोग उनको सपोर्ट नहीं करते। क्रिकेट का कोई अगर जीत जाए तो उसको एक करोड़ सरकार देती है, दो करोड़ सरकार देती है, इनका कोई नाम। जबकि हमारे देश का राष्ट्रीय खेल क्या है? हॉकी है। तो सरकार को प्रमोट करना चाहिए। तो दिलीप टिर्की को क्या बनाया गया है? हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष के रूप में मान्यता मिली है इन्हें। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में भारत और कौन सा देश सप्तकोशी उच्च बाँध परियोजना को आगे बढ़ाने के लिए सहमत हुआ है? कौन? नेपाल, हमारा प्रिय भाई नेपाल। ठीक है, देखो कोशी बोल रहे हैं ना, कोशी के ऊपर बाँध बनाने के लिए सहमत हुआ है। कोशी नदी नेपाल से आती है और बिहार में प्रवेश करती है। बिहार के बाद किसमें प्रवेश करती है? गंगा नदी में। और कोशी नदी को बिहार का क्या बोला जाता है? शोक बोला जाता है। क्यों? क्योंकि जिस इलाके में ये बहती है ये वही इलाका है जो तिब्बत के पठार से टकराया था, और इसके नीचे की जमीन धंसती चली जा रही है, और धंसने की वजह से हर साल धंसती है, यानी कोसी नदी हर साल जो है रास्ता बदलती है। अभी ये बताइए, मान लीजिए कि ये जमीन है, मान लीजिए ये जमीन है, अब ये जमीन हर साल हल्का हल्का धंसे तो नदी का रास्ता हर साल क्या हो जाएगा? चेंज हो जाएगा ना भाई, ढलान जहां होगी नदी वहां जाएगी। क्या नहीं, वहां पे बहने वाली सभी नदी, लेकिन सबसे ज्यादा तबाही कौन मचाता है? ये मचाती है सबसे ज्यादा। अभी बताइए, दे हमारे तो और भी दुश्मन है, लेकिन सबसे ज्यादा परेशान किसने कर रखा है? चीन नहीं, पाकिस्तान ने। चीन तो फिर भी थोड़ा बहुत शांत है, उससे हमारे व्यापारिक संबंध है, लेकिन पाकिस्तान से तो हमारे व्यापारिक संबंध थोड़ी है इतने ज़्यादा। हम बस ये है कि उनके पास बिरयानी बनाने के लिए प्याज नहीं होता, टमाटर नहीं होता, मिर्च नहीं होता, हम देते हैं उनको, है ना। हम पहुंच गए मंगल तक, वो पहुंच गए भारत तक, है ना। हम मंगल तक रॉकेट रॉकेट उड़ा दिए, वो आज भी हमारे क्या बोलते हैं, बॉर्डर की तारें ही काट रहा है, है ना। हम एक से एक आईएएस ऑफिसर, आईपीएस ऑफिसर, पुलिस अधिकारी और एक से एक फौजी कमांडो उत्पन्न करते हैं, वो आतंकवादी उत्पन्न करते हैं, है ना। ये चीज़ है। तो सो जो सबसे ज्यादा तबाही मचा के रखी है, नाक में दम करके रखी है, हम उसकी बात करेंगे ना। ऐसे तो वहां पर जितनी नेपाल से भारत में आने वाली कम से कम ढाई सौ नदियां हैं, आज जो कोशी के अगल बगल नदी होगी वो सब भी अपना रास्ता बदलती होंगी, लेकिन वो इतनी छोटी नदियां हैं कि वह अपना तबाही नहीं मचाती। सबसे ज्यादा परेशान करके कौन रखा है? कोसी नदी, है ना। ये चीज है।
चलिए तो एक बार पढ़ लेते हैं, हाल ही में भारत और कौन सा देश सप्तकोशी उच्च बाँध परियोजना को आगे बढ़ाने के लिए सहमत हुआ है? नेपाल देश, ठीक है। इसके बाद देखिए क्या है, आईसीएमआर। आईसीएमआर के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? डॉक्टर राजीव बहल को। फिर से पढ़िए, आईसीएमआर, आईसीएमआर के नए महानिदेशक यानी चेयरमैन यानी अध्यक्ष यानी प्रेसिडेंट किसको नियुक्त किया गया है? डॉक्टर राजीव। अब प्रेसिडेंट का मतलब भारत का प्रेसिडेंट नहीं, तुम सोचो सर मुर्मू गई क्या? आईसीएमआर का प्रेसिडेंट, अध्यक्ष, भाई जो सबसे टॉप लेवल में होता है उसे प्रेसिडेंट ही बोलते हैं, ठीक है। तो किसको नियुक्त किया गया है? डॉक्टर राजीव को। अब देखो इसमें किसका नाम आया? छत्तीसगढ़, और किसका नाम आया? नेपाल, और किसका नाम आया है? आईसीएमआर। आईसीएमआर का फुल फॉर्म क्या होता है, कोई बताएगा? हाँ भाई मिथिलेश, आईसीएमआर का फुल फॉर्म क्या होता है? नहीं पता? चलो कोई बात नहीं। देखिए ध्यान से, सबसे पहले आईसीएमआर का फुल फॉर्म देख लीजिए, Indian council of medical research. हमारे भारत की एक ऐसी परिषद है जो मेडिकल रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए बनी है। अब मेडिकल में रिसर्च कौन करेगा? करेगा बड़े बड़े डॉक्टर लोग, बड़े बड़े डॉक्टर लोग रिसर्च करेंगे, तो वो वो जो रिसर्च करेंगे उनको प्रमाणित कौन करेगा? Indian council of medical research. अच्छा, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1911 में, और इसका मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में, है ना। इन, इसका फुल फॉर्म क्या है? Indian council of medical research 1911। और इसके अभी जो अध्यक्ष बने हैं, क्या बने हैं, किसको बनाया गया है? राजीव बहल को, ठीक है। 1911 में इसकी स्थापना हुई है और नई दिल्ली में इसका क्या है? मुख्यालय है। चलिए, और अभी इसमें नाम आया था नेपाल देश का, तो जरा देखो, जरा देखो हमारा ननिहाल, आप सब लोगों का ननिहाल, पूरे भारत का ननिहाल क्या? नेपाल। देखो नेपाल को हमने तीन तरफ से घेर रखा है, ये देखो नेपाल को हमने तीन तरफ से घेर रखा है। उसके बाद क्या है? तिब्बत, तिब्बत यानी चाइना, अभी चाइना ने घेरा कर रखा है ना, तो ये नेपाल है, तीन तरफ से हमने घेर रखा है। आप देखो नेपाल किसी समुद्र के साथ कोई बाउंड्री नहीं बनाता, यानी ये कैसा स्थित देश है? स्थलबद्ध देश है। तो नेपाल व्यापार तो करता है, आयात निर्यात करता है। ये बताइए छोटे भाई को कौन मदद करता है? बड़ा भाई ना, बड़ा भाई भुजा होती है ना छोटे भाई की, है ना। तो ये नेपाल जो है क्या बोलते हैं, ये हमारा छोटा भाई है। और यहीं पर क्या था? जनकपुरी थी। क्या पुरी थी? जनकपुरी, जहाँ की हमारी सीता मैया। और यहीं पर कहीं हमारे अयोध्या है, जहाँ के हमारे राम भगवान, ठीक है। और आपको पता होगा यहीं पे लुम्बिनी है, जहाँ से सिद्धार्थ, सिद्धार्थ ने गृह त्याग किया था और गृह त्याग करने के बाद बिहार आए और बिहार में उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई और बोध गया में ज्ञान की प्राप्ति होने के बाद बौद्ध धर्म की शुरुआत हुई, ठीक है। अब देखो बहुत सारी नदियां, क्योंकि नेपाल तो पर्वतीय प्रदेश है ना, यहाँ से बहुत सारी नदियां भारत में आके बहती है और गंगा नदी में विलीन हो जाती है या फिर गंगा नदी में आने से पहले खत्म हो जाती है, लेकिन कोसी नदी बिहार में तबाही मचाते हुए आगे निकल जाती है, है ना। तो बिहार तो हर जगह से जो है मार खा रहा है, पढ़ाई के क्षेत्र में भी मार खा रहा है और अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में भी मार, दारू भी बंद करवा दी वहाँ पे, तो आदमी करे तो करे क्या, है ना। नदी भी वहाँ से तबाही मचा रही है।
ठीक है, तो ये है नेपाल। अब जरा देखो नेपाल से हमारे कितने राज्य टच होते हैं, नेपाल देश से हमारे कितने राज्य अंतर्राष्ट्रीय बाउंड्री बनाते हैं। यहाँ से देखो उत्तराखंड एक, उत्तर प्रदेश दो, बिहार तीन, वेस्ट बंगाल चार और सिक्किम पाँच। ठीक है, आया समझ में? कोई दिक्कत आप लोगों को? इसके बाद और कौन सा राज्य आया था? छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ राज्य आया था, तो देखो इधर छत्तीसगढ़, ये हमारा मध्य प्रदेश के बगल में छत्तीसगढ़ है। पहले मध्य प्रदेश की जो बाउंड्री थी वो ऐसे लगा करती थी यहाँ से, इतनी ब-, इतना बड़ा राज्य हुआ करता था, बहुत बड़ा राज्य। लेकिन सन 2000 में ये जो समुद्री घोड़े जैसा दिखने वाला आकार है, ये इसको काटकर छत्तीसगढ़ बनाया गया और इसकी राजधानी किसको बनाई गई? रायपुर को। अब ये स्वतंत्र राज्य है और यहाँ पर अत्यधिक कब्जा अभी किस चीज़ का है? नक्सलियों का। नक्सली हमले बहुत ज़्यादा होते हैं यहाँ पे। ठीक है, अब देखो ये जो छत्तीसगढ़ है, छत्तीसगढ़ में छोटा नागपुर के पठार में आता है। यहाँ छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश, ओडिशा, और यहाँ पे इतना ज़्यादा खनिज भरा हुआ है, सबसे ज़्यादा लोहा इसी क्षेत्र से निकाला जाता है, सबसे ज़्यादा एल्यूमिनियम, सबसे ज़्यादा कोयला, कॉपर सब यहाँ से निकाला जाता है। ठीक है, आए समझ में? अब जरा इसकी बाउंड्री देख लो। ये जो छत्तीसगढ़ है किसके साथ साथ अपनी बाउंड्री बनाता है? झारखंड देखो एक, उत्तर प्रदेश दो, मध्य प्रदेश तीन, महाराष्ट्र चार, तेलंगाना पाँच और आंध्र प्रदेश छः और उड़ीसा सात। और देखो कहीं बाउंड्री बना रहा है क्या सागर के साथ? नहीं ना, तो ये क्या है? स्थलबद्ध राज्य है। आया समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए हाल ही में कौन सी राज्य सरकार नवजात बच्चों की मौतों को रोकने के लिए पोर्टेबल उपकरण सांस का उपयोग की, आ, का उपयोग करेगी? कौन सी सरकार? असम सरकार। हाल ही में कौन सी राज्य सरकार नवजात बच्चों की मौतों को रोकने के लिए पोर्टेबल उपकरण करेगी सांस? कौन सी सरकार? असम। असम के बारे में आपको बता दिया गया था अभी। आगे बढ़ते हैं। चेन्नई ओपन 2022 का खिताब हाल ही में किसने जीता? ठीक है, चेन्नई ओपन 2022 का खिताब किसने जीता? लिंडा फ्रूहा विर्तोवा ने। ठीक है, ये क्या है? एक महिला है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ये पुरुष का नाम नहीं है, महिला का नाम है, लिंडा फ्रोविर्तोवा ने। ठीक है, चेन्नई ओपन का खिताब। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में चर्चा मुक्त रहा मून लाइटिंग किस क्षेत्र से संबंधित है? हाल ही में चर्चा में चर्चा मुक्त रहा कौन सा? मून लाइट किस क्षेत्र से संबंधित है? रोजगार। ठीक है, यानी जो मून लाइट है ये युवाओं के रोजगार संबंधित है, इसमें देश में चर्चा आजकल नहीं की जा रही है। और आप देख पा रहे हो देश में हर मुद्दों पे बात होती है, लेकिन शिक्षा और रोजगार पे बात नहीं होती है। ठीक है, आगे बात करते हैं, किस राज्य सरकार ने हाल ही में मवेशी नियंत्रण विधेयक को पास करने के लिए आ, पास विधेयक को वापस लेने के लिए निर्णय लिया है? किसने? गुजरात ने। हाल ही में किस राज्य सरकार ने हाल ही में मवेशी नियंत्रण विधेयक को वापस लेने के लिए निर्णय लिया? कौन सा है? गुजरात। कभी भी अगर आप गुजरात का नाम देखेंगे ना तो ध्यान दीजिएगा, गुजरात, गुजरात में हमारे भारत का प्राचीनतम बंदरगाह जिसका नाम क्या है? लोथल। गुजरात में ही हमारे भारत का प्राचीनतम बंदरगाह था जिसका नाम था लोथल। और गुजरात सबसे लंबी तटीय रेखा बनाता है। गुजरात सबसे ज़्यादा तटीय, तटीय सबसे लंबी तटीय रेखा बनाता है। और गुजरात में ही क्या है? गिर राष्ट्रीय उद्यान। गिर राष्ट्रीय उद्यान एशियाटिक शेर के लिए जाना जाता है। किसके लिए? एशियाटिक शेर के लिए जाना जाता है। तो चलिए इसमें कौन कौन सा गुजरात आ रहा है ना, चेन्नई, हाँ, मवेशी मतलब जानवर।
सर मवेशी क्या होता है? मवेशी।
अब जानवर में क्या बोलेंगे? जैसे अब आपके घर में मान लीजिए कि आपके घर में गाय है, भैंस है, भेड़ है, बकरियां हैं और ऊंट है, तो सब क्या हो जाए, इनका झुंड क्या हो गया?
मवेशी।
मवेशी। आप इनको क्या बोलोगे कि सर हमारे पास ऊँट ही ऊँट है? नहीं बोलोगे ना, हमारे पास जानवर हैं। तो जानवरों का झुंड क्या होता है? मवेशी। देखिए हमारा गुजरात राज्य आया था, तो जरा देखिए हमारा सबसे पश्चिमी राज्य, सबसे पश्चिमी राज्य हमारा क्या है? गुजरात। देखिए ये जो गुजरात है, ये जो बना हुआ है ऐसे करके, ये गुजरात, गुजरात मुझे लगता है कि अगर गुजरात ना हो, ठीक है, तो हमारे छात्र बेरोजगार हो जाएं। ये लड़के, ये हमारे लड़के बेरोजगार हो जाएं, क्योंकि यहाँ सूरत है भैया, सूरत है। ये लोग अगर पढ़ेंगे नहीं, लिखेंगे नहीं, तो इनको रोजगार कहाँ मिलेगा? सूरत में मिलेगा ना। तो अगर गुजरात ना होगा तो ये बेरोजगार हो जाएंगे, ठीक है। पढ़ना इनके बस का तो है नहीं, तो सीधी सी बातें कहाँ जाएंगे? सूरत। क्योंकि यहाँ पर किसकी छपाई होती है? साड़ियों की छपाई होती है और हीरे की घिसाई होती है, है ना। हीरे की घिसाई होती है ना, हीरे को काट के घिसाया जाता है। अभी इनका नियुक्ति वहाँ हो जाएगा ना, तो बोलेंगे सर आज चार हीरा घिसे हैं एक घंटे में, बारह घंटा काम करते हैं, दस हज़ार देता है मालिक, है ना, और दस बार गालियाँ देता है मालिक, और साल में एक बार कपड़े देता है, साल में एक बार बोनस देता है।
चालीस हजार
चालीस हज़ार नहीं तो तुम्हें जो है बीस हज़ार मिलता है, ठीक है।
नहीं सर।
चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए जरा ध्यान दीजिएगा, ये जो गुजरात है ना, ये जो गुजरात वाला इलाका है, ये पहले इतना बड़ा था, गुजरात पहले इतना बड़ा था, ये ये यहाँ से इतना बड़ा था, और इसको गुजरात नहीं बोलते थे, इसको बोलते थे सौराष्ट्र। क्या बोलते थे? सौराष्ट्र। अब सौराष्ट्र में से जो मराठी भाषी क्षेत्र था उसको बना दिया महाराष्ट्र, और जो गुजराती भाषी क्षेत्र था उसको बना दिया गुजरात। आया समझ में? चलिए, यहाँ की राजधानी क्या है? गांधीनगर। और गुजरात में ही सबसे हमारा पश्चिमी बिंदु कौन सा है? गौर माता। कौन सा है? गौर माता, सरक्रीक या फिर द्वारका। और यहाँ पर दो खाड़ियां हैं, एक खंभात की खाड़ी और एक कच्छ की खाड़ी। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने, ऐसी का मतलब क्या होता है? Supreme court. हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने आईओए के संविधान में संशोधन के लिए किसे नियुक्त किया है? हाल ही में एससी सुप्रीम कोर्ट ने आईओए के संविधान, अब आईओए का संविधान का मतलब है आईओए एक संस्था है, इसके नियम और कानून, नियम और कानून में संशोधन करने के लिए किसे नियुक्त किया है? एल नागेश्वर राव, एल नागेश्वर राव। अब यहां पर सबसे बड़ी चुनौती है कि ये आईओए है क्या? कौन बताएगा आईओए क्या है? हम्म, आईओए कौन है, क्या है?
हाँ भाई मिथिलेश, क्या है ये आईओए? नहीं पता? इंडियन, बिल्कुल सही, इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन। क्या है? अच्छा लिखा भी है क्या? अच्छा नीचे देख के बता दिया, देख के बता दिया। मिथिलेश तुम्हारी नजर नहीं गई क्या यहाँ पे? अरे तो फिर भी इतना तो दिख ही रहा होगा ना। चलिए, एल नागेश्वर को बनाया गया है। तो इंडियन, ये आईओए का मतलब क्या है? Indian Olympic association. इसकी स्थापना कब हुई थी? 1927 में। कहां पे हुई थी? न्यू दिल्ली में। इसका हेडक्वार्टर भी कहां पे है? न्यू दिल्ली में है। और वर्तमान में इसका चेयरमैन कौन है? अदीरी सुमारीवल्ला। ठीक है, कौन है? अदीरी सुमारीवल्ला। इतना आप लोगों को पता होना चाहिए। ठीक है, आईओए का फुल फॉर्म होता है इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन और 1927 में इसकी स्थापना हुई है, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है और वर्तमान के इसके अध्यक्ष कौन है? अदीरी सुमारीवल्ला। ठीक है, आए समझ में? आगे बढ़ते हैं। किस राज्य की विधानसभा में, किस राज्य की विधानसभा में हाल ही में महिला विधायकों के लिए एक दिन आरक्षित किया गया है? के लिए एक दिन आरक्षित किया गया है। किस राज्य की विधानसभा में हाल ही में महिला विधायकों के लिए एक दिन आरक्षित किया गया है? तो वो कौन सा है? उत्तर प्रदेश। एक दिन क्यों किया? इसको भी हटा ही दो, है ना। वो कभी आपने देखा है, एक बेचारा एक गरीब आदमी था, विकलांग भी था, तो क्या हुआ, उसको कम से कम 8 से 10 लोग एक कंबल देने आए। 8 से 10 लोग एक कंबल। तो वो बेचारा ठंड से जब मरे ना मरे, लेकिन एहसान से जरूर मर जाएगा कि इतने सारे लोग एक कंबल देने आए। और उसकी शक्ल देखोगे ना तो वो साफ साफ झलक रहा था। ये अब अगले दिन गया, ये एक कंबल का एहसान इतने लोगों को कैसे जो है चुकाएगा। हॉस्पिटल में भी जैसे सांसद विधायक जाते हैं तो वो तो खैर बहुत बड़ा चीज़ देते हैं। चित्रकूट में हमारे गए भाई साहब, एक वही विधायक गया, विधायक के साथ बहुत सारे लोग गए, एक केला उसको, एक केला पकड़ा रहे हैं और एक केले में इतने बड़े हाथ लोग लगा रहे हैं, 5-6 लोग एक केले में हाथ लगा रहे हैं। कितना बड़ा योगदान है, मुझे लगता है अमेरिका से मंगाया गया होगा वो केला, के लिए भैया इसे खा तो जी जाएगा, है ना। कितनी शर्म की बात है, 50-60 रुपए दर्जन केला आता है, ठीक है, और एक इतने बड़े नेता जा रहे हैं वहाँ पे और एक केले को इतने बड़े इतने लोग हाथ लगा रहे हैं। अरे मैं बोलता हूँ जितने लोग जाओ कम से कम उतने दर्जन लेके जाओ, वो ना होगा तो केले खा खा के सही हो जाएगा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में विश्व बैंक ने किस राज्य में स्वास्थ्य सेवाओं को बढ़ाने के लिए 350 मिलियन यूएस डॉलर का ऋण मंजूरी दी है? ध्यान दीजिएगा, हाल ही में कौन सी संस्था ने? विश्व बैंक ने राज्य में स्वास्थ्य सेवाओं को बढ़ाने के लिए 350 मिलियन यूएस डॉलर का ऋण दिया है। ऋण दे रहा है कौन संस्था? World bank. World bank का मुख्यालय कहां पे है? वॉशिंगटन डीसी में है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। और किसकी बनाई संस्था है ये?
अमेरिका की बनाई संस्था है, जब विश्व युद्ध के दौरान बनाई गई थी, विश्व युद्ध के बाद बनाई गई थी कि जितने भी देश तबाह हो गए हैं अब उनको अमेरिका लोन दे ताकि वह फिर से क्या है, उभरे। और लोन से क्या वापस आता है? सूद समेत, यानी इंटरेस्ट प्लस प्रिंसिपल। ठीक है, पैसा तो वापस आता है लेकिन उसमें ज़्यादा ही मिलता है। यही कारण है कि अमेरिका आज क्या है, सबसे ज़्यादा अमीर आदमी। तो किस किस गाँव को दिया है भाई? गुजरात राज्य के। ठीक है, गुजरात राज्य को 350 मिलियन डॉलर किसने दिया है? विश्व बैंक ने। आगे बढ़ते हैं, भारत और किस देश को के कोस्ट गार्ड ने हाल ही में चेन्नई तट पर संयुक्त अभ्यास किया? अमेरिका। भारत और किस राज्य, किस देश के कोस्ट गार्ड ने हाल ही में संयुक्त अभ्यास किया है? तो अब अगर मैं पूछूँ तो एक कॉस्ट क्या होता है, कोस्ट गार्ड क्या होता है, कोई बता पाएगा? कोस्ट गार्ड क्या होता है? हाँ, कोस्ट गार्ड क्या होता है? नहीं लड़कों, कोस्ट गार्ड क्या होता है? नहीं। बड़े शर्म की बात है कि आप लोग तैयारी कर रहे हो सेना की, आप लोग तैयारी कर रहे हो वर्दी की, और आपको ये नहीं पता कि हमारे भारत की एक सैन्य टुकड़ी है जिसका नाम है क्या? Coast guard. आप लोगों को पता होना चाहिए कि ये केंद्र सरकार मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर अंडर आती है और हर साल कोस्ट गार्ड में इतनी जॉब निकलती है कि आप चाह लो तो वहाँ पर अधिकारी बन सकते हो। कॉस्ट का मतलब होता है तट और गार्ड का मतलब होता है रक्षक, यानी क्या? तट रक्षक। आया समझ में? तट रक्षक। तो भारत के तट रक्षक और अमेरिका के तट रक्षक ने अभी हाल ही में एक अभ्यास किया है। कौन से तट पे? चेन्नई तट पे। यानी कौन से तट पे? कोरोमंडल तट पे। कोरोमंडल तट पे बंगाल की खाड़ी में अभ्यास किया है। किसने किया है? अमेरिका ने। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। नाम आया है यहाँ अमेरिका का और नाम आया है यहाँ पे, अच्छा कौन से राज्य का नाम आया? उत्तर प्रदेश ना। सबसे पहले उत्तर प्रदेश को पढ़ लेते हैं, योगी जी नाराज हो जाएंगे। ठीक है, देखो ये रहा हमारा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश को, उत्तर प्रदेश का पुराना नाम क्या है? यूनाइटेड प्रोविंसेस, संयुक्त प्रांत। और ये पहले यहां तक लगता था उत्तराखंड तक, पहले उत्तराखंड तक लगता था, लेकिन सन 2000 में उत्तर प्रदेश के 13 पर्वतीय जिलों को काट कर क्या बना दिया गया? उत्तराखंड बना दिया गया। फिर हमारी बाउंड्री छोटी हो गई। तो जहां हम बाउंड्री के मामले में पहले स्थान पे आते थे, अब किसमें आ गए? चौथे पायदान पे। बाउंड्री यानी क्षेत्रफल की दृष्टि में बड़ा राज्य कौन सा है? राजस्थान। दूसरे नंबर पे मध्य प्रदेश, तीसरे नंबर पे महाराष्ट्र और चौथे नंबर पे कौन है? यूपी। यूपी नेपाल के साथ अपनी अंतर्राष्ट्रीय बाउंड्री बनाता है। और राज्य की बात करेंगे तो देखो क्या है, उत्तराखंड एक, हिमाचल प्रदेश दो, हरियाणा तीन, राजस्थान चार, मध्य प्रदेश पाँच, छत्तीसगढ़ छः और ये झारखंड सात और बिहार आठ। तो आठ को लगाइएगा, नौ को मत लगाइएगा, क्योंकि जो दिल्ली जुड़ रहा है, दिल्ली राज्य नहीं है, दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश है। क्लियर है? इतना आया आप लोगों को समझ में? उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? लखनऊ है। उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी जो जिला है वो क्या? सोनभद्र है। और सोनभद्र में कितने राज्य जुड़ते हैं? चार राज्य जुड़ते हैं। कितने राज्य जुड़ते हैं? चार राज्य जुड़ते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे एक नाम आया था अमेरिका। तो जब भी अमेरिका का नाम आता है ना, अमेरिका जब देश की बात होती है तो वो संयुक्त राष्ट्र अमेरिका की बात करता है। किसकी बात करता है? संयुक्त राष्ट्र अमेरिका। तो देखो, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में एक देश है ये वाला अमेरिका। इस अमेरिका के तट रक्षकों ने, ये इधर एशिया का एक देश है भारत, बंगाल की खाड़ी में भारत के तटरक्षक के साथ एक युद्ध अभ्यास किया है। ये युद्ध अभ्यास क्या होता है? युद्ध अभ्यास का मतलब हम वो हमारी टेक्निक सीखते हैं लड़ने की और हम उनकी टेक्निक सीखते हैं, ताकि कल को अगर हमारे देश में तट से कोई अगर हमला हो जाए तो हम उसको टेक ओवर कर सकें। ठीक है, तो देखो अमेरिका है, अमेरिका की राजधानी वॉशिंगटन डीसी है। ये जो इधर देख रहे हो ना, ये भी अमेरिका है, ये अलास्का, लेकिन ये खरीदा हुआ है, रूस से खरीदा गया था। उस समय रूस के शासकों को पता नहीं क्या है, जो है वोडका वोडका पी लिया होगा, दारू वारू पी ली होगी, तो अमेरिका को बुलाया होगा, अमेरिका इधर आते को कोई ज़मीन चाहिए क्या? तो अमेरिका ने बोला बिल्कुल चाहिए। तो उसने बोला ले मेरा अलास्का ले जा, अलास्का ले जा, और सस्ते में बेच दिया, और सस्ते में बेच दिया। और बाद में जब यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के वैज्ञानिकों ने अलास्का में पेट्रोल, ये क्रूड ऑयल, खनिज पदार्थ, प्राकृतिक संसाधन ढूंढ निकाले, तब रूस बड़ा जो है पछताने लगा कि अरे यार नहीं बेचना चाहिए था, है ना। जैसे मान लो कि हमारे किसी पूर्वज ने इस हाईवे के बगल में की ज़मीन पहले कभी बेच दी रही हो और आज हमें पता लग जाए तो पहले हम रोएंगे। पहले क्या होगा, हम रोएंगे। क्यों रोएंगे? क्योंकि हाईवे की ज़मीन कितनी ज़्यादा उत्पादकता वाली होती है, कितना ज़्यादा पैसा दे सकती है, है ना। लेकिन अब तो चली गई तो चली गई, लेकिन फिर भी मन मुटाव तो कर ही लेंगे ना उस व्यक्ति से जिसने खरीदी है। तो यही कारण है कि अमेरिका और रूस की आपस में कभी नहीं बनती, दोनों एक दूसरे का क्या है, छत्तीस का आंकड़ा है कि इतना बड़ा देश होने के बावजूद भी रूस के पास इतना संसाधन नहीं है जितना संसाधन खाली किसमें है, अलास्का में है। ठीक है, आया समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं। 19 नंबर क्वेश्चन, हाल ही में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़, हाल ही में उपराष्ट्रपति जगदीश जगदीप धनखड़ ने लोक मंथन कार्यक्रम के तीसरे संस्करण का उद्घाटन कहां पर किया? गुवाहाटी में किया। गुवाहाटी कहां पे है? असम में है। गुवाहाटी की, गुवाहाटी में चाय बहुत ज्यादा होता है। देखिए जो हमारे अभी वर्तमान के उपराष्ट्रपति वो कौन है? जगदीप धनखड़। इससे पहले कौन थे? वेंकैया नायडू। उनसे पहले इससे पहले कौन थे? वेंकैया नायडू। उनका कार्यकाल पूरा हुआ और उनका कार्यकाल पूरा होने के बाद हमने इनको नियुक्त किया। कौन है ये? जगदीप धनखड़, उपराष्ट्रपति। ठीक है, आगे देखिए लास्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य हाल ही में अपनी स्वयं की स्वास्थ्य बीमा योजना C M H I S शुरू करेगा? तो कौन सा राज्य है? नागालैंड। कौन सा राज्य हाल ही में अपनी स्वयं की स्वास्थ्य बीमा योजना चालू करेगा? C M H I S. अब आपका काम है इसका फुल फॉर्म निकालना, C M H I S है क्या और कौन से मंत्रालय के अंडर में आती है। ठीक है, यहां से आज के हमारे करंट अफेयर खत्म होते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।